जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल knowledgegranth में। आज हम बात करने वाले हैं ओमिक्रॉन वायरस की, जो कोरोना का ही एक म्यूटेटेड रूप है और अभी कहा जा रहा है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित कर दिया गया है और कहा जा रहा है कि ये उससे भी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है और हो सकता है कि इस पे जो वैक्सीन बनाई गई वो भी काम ना करे। तो हम इस वीडियो में समझेंगे क्या है इसके पीछे की सच्चाई, कितना खतरनाक हो सकता है ये वायरस और इसको ओमिक्रॉन नाम क्यों दिया गया और डिफरेंट नाम क्या होते हैं जो अभी तक दिए गए हैं और ये वायरस कहाँ से सर्वप्रथम मिला है और कितना ज़्यादा फैल चुका है। तो इसके पहले हम ये वीडियो को स्टार्ट करेंगे। आपने हमारे चैनल को तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर उसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाली सारी वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और आ, आशा करता हूँ आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। तो हम अगर बात करें ओमिक्रॉन वायरस की, तो ओमिक्रॉन वायरस जो है ये सर्वप्रथम डिक्लेयर किया गया है सदर्न अफ्रीका में, ठीक है। इसका नाम जो है B point one point one point five two nine strain है और ये 26 नवंबर को डिक्लेयर किया गया डब्ल्यू एच ओ के द्वारा और इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न बताया गया है और इसका नाम ओमिक्रॉन दिया गया है। और कहा जाए तो ओमिक्रॉन जो है most troubling category of COVID nineteen virus, जिसमें सबसे ज़्यादा खतरनाक जो होता है डेल्टा वायरस, जो इंडिया में ही आ, मतलब माना जाता है, इसका म्यूटेशन इंडिया में सबसे ज़्यादा हुआ है और अभी यूके में सबसे ज़्यादा तबाही ये वायरस मचा रहा है। तो उसके जैसा ही कुछ वायरस है और कह, कह रहे हैं कि डेल्टा वायरस से भी थोड़ा ज़्यादा खतरनाक है, बिकॉज डेल्टा वायरस पे तो वैक्सीन काम कर रही है, बट अभी अगर स्टडी की बात करें तो अभी हमें लगभग 3 से 4 दिन लगेगा इसके बारे में पूरी स्टडी करने में कि क्या है और क्या इस पे वैक्सीन काम करेगी। लेकिन अभी तक ऐसा कहा जा रहा है कि जिस तरह से म्यूटेट कर रहा है, जिस स्पीड से ये म्यूटेट कर रहा है, तो अभी तक सबसे ज़्यादा म्यूटेट करने वाला वायरस यही है, ओमिक्रॉन वायरस। और अगर नाम की इसकी बात करें तो इसका नाम ग्रीक वर्ड पे दिया गया है। अगर आप देखना चाहें अल्फा, अल्फा जैसे यूके का वायरस जो था उसको अल्फा नाम दिया गया था, बीका जो था साउथ अफ्रीका में जो हुआ था उसको बी, बी, बीटा कहा गया था, गामा कहा गया था जो ब्राज़ील में म्यूटेट हुआ था सबसे ज़्यादा, और डेल्टा कहा गया था जो इंडिया में हुआ था। तो इसी तरह इसको आ, इसका नाम जो है ओमिक्रॉन दिया गया है, ओ के नाम पे अगर आप देख पा रहे हैं सामने। लेकिन इसमें दो नाम जो हैं जिनको अवॉइड किया जा रहा है, एक नाम है नू एन यू और एक है जी जेड आई. जेड आई इसलिए कि वो शी जिनपिंग के नाम से मिलता जुलता है, इसलिए डब्ल्यू एच ओ थोड़ा डर रहा है और आज से नहीं बहुत पहले से ही इससे डर रहा है। और एन यू नाम को भी थोड़ा सा अवॉइड किया गया है, एन अगर आप देख पा रहे हैं तो एन नाम को अवॉइड इसलिए किया गया है क्योंकि ये न्यू से मिलता जुलता वर्ड होता है, एन ई डब्ल्यू जो आप न्यू, तो इससे कन्फ्यूजन ना हो इसलिए थोड़ा सा इसको। अगर हम बात करें कि ये म्यूटेट क्यों कर रहा है, तो जैसे जैसे वायरस फैलता जाता है, लोगों में फैलता जाता है, जितना ज़्यादा फैलता है तो लोगों की इम्यूनिटी के हिसाब से ये अपने पैटर्न को चेंज करता है, जिससे अगर उसकी इम्यूनिटी इसको आ, मतलब इसको फैलने में रोकने वाली हो तो उसको रोक ना सके, अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश करता है, उसे ही हम म्यूटेशन कहते हैं। तो जैसे वैसे म्यूटेशन होता है तो वायरस अपने आप को सर्वाइव करने के लिए, मतलब जैसे कि मैंने आपको बताया, अपने आप को जैसे जैसे दूसरे को कि, कि, किसी में वैक्सीन दी हुई है, किसी कोई कुछ दवा खा रहा है, तो हो सकता है उससे वायरस ख़त्म होने वाला हो।
तो इसलिए उसको नाम दिया जाता है। अगर डिफरेंट नाम की बात करें तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये नाम दिया जाता है इसलिए क्योंकि जैसे कि आपका कोविड वायरस सबसे पहले कोरोना आया था, उसको पहले बोला गया चाइनीज़ वायरस, लेकिन उसके बाद जो वायरस आने लगे चाइना उन पर ब्लेम करने लगा कि इंडियन वायरस है, ये ब्राज़ीलियन वायरस है। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए इसे कंट्री का नाम बदनाम ना हो, इसका डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया, इनको नाम देना स्टार्ट कर दिया। इसको आपका दो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट और वेरिएंट ऑफ कंसर्न के हिसाब से देखा जाए तो वेरिएंट ऑफ कंसर्न में दिया है, जो वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट से ज़्यादा खतरनाक होता है। अगर हम ओमिक्रॉन वायरस की बात करें तो ओमिक्रॉन वायरस जो है, जो आपका सार्स कोविड नाइन्टीन टू का वायरस था, उसी का एक एवोल्यूशन माना जाता है। डब्ल्यू एच ओ की एक टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप होता है, ये डिसाइड करता है कि ये वायरस किस कैटेगरी का है। और ये डब्ल्यू एच ओ का वायरस जो आपका ट्वेंटी फोर्थ नवंबर को सबसे पहले साउथ अफ्रीका में पाया गया था, बट इसके सबसे पहले स्पेसिमेन जो पाए गए हैं नाइन नाइन्थ नवंबर को वहीं पाए, अफ्रीका में पाए गए हैं। और ये इतनी तेज़ी से रिसेंट वीक में इन्फेक्ट हुआ है, ऐसा नहीं है कि यूरोप में इन्फेक्ट नहीं हो रहा है, बट अफ्रीका में बहुत ज़्यादा स्पीड से इन्फेक्ट हो रहा है। और ड्यू टू क्योंकि फ़्लाइट कैंसिल कर दी गई हैं, इसलिए अभी इसको ज़्यादा कंसर्न माना जा रहा है कि क्योंकि because जिस कंट्री में फैल रहा है उस कंट्री को इसके बारे में कुछ ज़्यादा ही पता होता है। तो अगर अफ्रीका ने सारी फ़्लाइट को बैन कर दिया है अपने यहाँ आने और जाने से, तो इसका ये मतलब समझा रहा है डब्ल्यू एच ओ समझ रहा है कि बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है ये वायरस। और अभी अगर बात करें तो साउथ अफ्रीका में देखिए हंड्रेड से ज़्यादा फैल गया है विद इन टू वीक्स में। बोत्सवाना में भी इसके कुछ मामले मिले हैं, हांगकांग में मिले हैं, बेल्जियम में मिले हैं, इसराइल में मिले हैं और आपका डेनमार्क में मिले हैं। तो ओमिक्रॉन जो है वेरिएंट ऑफ कंसर्न बोला गया, जैसे मैंने आपको बताया वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट होता है कि बस उसके बारे में पढ़ना है, but variant variant of concern का मतलब होता है उसको अंडर ऑब्जर्वेशन रखिए, उसके बारे में जितनी ज़्यादा रिसर्च कर सकते हैं करिए और उसकी उसको दूर करने की कोशिश कीजिए। तो इसको वेरिएंट ऑफ कंसर्न क्यों घोषित किया गया था? वेरिएंट ऑफ कंसर्न घोषित करने के लिए देखिए तीन चीज़ें देखी जाती है। एक चीज़ देखी जाती है ट्रांसमिशन एफिशिएंसी, कितना तेज़ी से ये फैल रहा है। दूसरा डिसीज सीवियरिटी, मतलब कितना खतरनाक हो सकता है ये डिसीज अगर फैल जाए तो। और एस्केप फ्रॉम इम्यूनिटी, मतलब जो वैक्सीन दिया गया उससे कितना दूर भाग रहा है, जिसको उससे ज़्यादा कितना सेफ है, इस बेस पे किया जाता है। तो इनको देखने के बाद इसे पता चला कि ये वेरिएंट ऑफ कंसर्न है क्योंकि ये तेज़ी से भी फैल रहा है, ये सीवियर भी हो सकता है और इम्यूनिटी से भाग रहा है, मतलब वैक्सीन इसके ऊपर असर नहीं करेगी। तो अभी स्टडीज़ की हम बात करें तो current covid nine covid virus जो है ये ये आपका पीसीआर टेस्ट जो होता था उसमें डिटेक्ट हो सकता होगा, ये अच्छी खुशी की बात है। उसके बाद अभी आपको बोला कि दो से तीन वीक इसमें लगेंगे इसकी कंप्लीट स्टडी करने में, बट ऐसा अभी तक रिसर्च में कहा जा रहा है कि ऊपर वैक्सीन काम नहीं करेगी, क्योंकि आपके आईसीएमआर के एस पांडे जो एक आपके आईसीएमआर के हेड है, उन्होंने ये बोला कि इस पर वैक्सीन काम नहीं करेगी।